Hello students, this is रुचित जोहान, आज जो हम chapter start कर रहे हैं, उसका नाम है electricity, जो class 10th board के लिए काफी importance रखता है, तो चलिए start करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले जो हम topic start कर रहे हैं, वो है electric current, ठीक है, जिसको हम यहाँ पे capital I से represent करते हैं, अगर हम यहाँ पे electric current को define करेंगे, तो electric current को हम कै कैसे define करेंगे, it is the rate of flow of charge, it is the rate of flow of charge, यहाँ पर देख लेजिए, आपने link भी दिया है, rate of flow of charge, मतलब कि current क्या है, current generally क्या है, flow of charge per unit time, मतलब rate का मतलब यह है कि जो flow of charge हो रहा है, जो charge जा रही है, उसको हम divide कर रहे हैं time से, तो simply हम यह कह सकते हैं, कि electrons यह कैसे, तो चार्ज की क्या speed है, flow होने के लिए, ठीक है, charge की क्या speed है, flow होने की, वो represent करता है हमारा electric current, ठीक है, तो electric current बरावर क्या हो गया, total charge divided by time, कि कि इतने time में, जो हमारा total charge है, वो flow कर रहा है, यहाँ पर देखते हैं, हमने लिख दिया formula, I बरावर Q upon T, Q यहाँ पर क्या है, charge T यहाँ पर क्या है, time, अगर हम इसकी SI unit देखें, कई वार कूच लिया जाता है, one marks में, कि SI unit क्या होती है, current की, वो थी ampere, जिसे हम रेप्रेजेंट करते हैं, capital A से, थोड़ो सा जूम कर देत हूँ, next, एक और unit हम लिखते हैं, हाँ पर कूलम पर सकेंड, देखें, हम सबको पता है कि charge unit क्या होती है, कूलम और time की unit होती है, second, तो हम इसको यहाँ पर कूलम पर सकेंड भी लिख सकते हैं, ओके, यह complete हो गया, बट इसको आगे continue करने से पहले, हमें कुछ चीजें पता होने चीए, कि भई, charge क्या होता है, यह भी तो पता होने चीए, कि charge क्या होता है, हमारा, ठीक है, तो थोड़ो सा मेहाँ पर charge को और define कर देता हूँ, आपके सामने, चार्ज बेसिकली क्या है, जिसको क्यों से represent कर रहे हैं, वो हमारा क्या है, चार्ज, देखें, चार्ज एक ऐसी प्रपर्टी है, किसी material की, जिसकी वज़े से, वो क्या होता है, force of attraction या force of repulsion, feel करता है, electrostatic force of attraction या repulsion, मतलब कहने का मतलब यह है, कि अगर कोई charge body है, और अगर वो किसी दूसरी charge body के पास रखा जाए, तो क्या होगा, दोनों के बीच में या तो attraction होगा, या तो फिर repulsion होगा, इस तरीके की जो प्रपर्टी होते हैं किसी material की, उसे कहते हैं, electric charge, ठीक है, यह बात यार रखेगा, आप यहाँ बे, कि अगर दो positive और एक negative charge है, तो वो attract करेगा, अगर दो same type के charge है, माली जब positive और positive तो वो एक दूसरे को ripple करेंगे, और अगर दो negative है, तो भी वो एक दूसरे को ripple करेंगे, तो same type के charge ripple करते हैं, और opposite type के charge attract करते हैं, यह बात आपको पता होने चाहिए, तो simply क्या है, charge किसी material की property है, जिसकी वैसे force of attraction या repulsion, दो charge के बीच में feel, दो charge particles के बीच में feel होता है, यह आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, अब charge के लिए unit है, वो क्या होती है, charge के लिए unit है, वो क्या होती है, कूलम, यह आपको पता होना चाहिए, और जिसको हम represent करते हैं, capital C से, एक और चीज है, जो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, कि charge बरावर क्या होता है, total charge बराव पर क्या होता है, हमारा N into E, यहाँ पर N क्या है, number of electrons, और E क्या है, charge on electron, अब आप यह बात यहाँ दखिले कि जो electron पर जो charge होता है, electron के ओपर जो charge होता है, वो उसकी value क्या होती है, fix होती है, और वो कितनी होती है, minus 1.6 into 10 की power, minus 19 कूलम, क्योंकि दीकि charge है, तो उसकी value क्या होगी, कूलम, normally जो हम question करेंगे, तो हम वहाँ पर magnitude के form में ही लिखेंगे, तो हम normally क्या लिखेंगे है, वहाँ पर 1.6 into 10 की power, minus 19 कूलम, ठीक है, अब यहाँ पर यह बताया गया, कि जो charge on electron, electron क्या एक negative particle है, ठीक है, और अगर हम यहाँ पर लेते charge on proton, तो वहाँ पर proton क्या हो आता है, एक positive particle हो आता, तो वहाँ पर negative की जगे positive आता, बस इतना ही change होता, तो हम यह क्या किया है, जो एक fundamental यह कैसे, तो एक smallest charge particle माना जाता है, वो माना जाता है, electrons, तो normally जो भी किसी wire में, या किसी material में, जो charge flow करता है, वो हम कौन सो charge मानते charge on electron, ओके, अब यहाँ पर हम देखते हैं, कि लिए total charge, बरावर क्या होगे, n into e, मतलब, अगर देखिए, एक point से दूसरे point तक, एक charge गया, दो charge गया, तीन charge गया, चार्ड चार्ड गया, तो total charge कितना हुआ, तो हम कहेंगे, total charge कितने हो गए, four electron, अब यहाँ पर क्या है, जित अब यहाँ पर यह बात यहाँ रखेगे, जो n की value है, वो यह 1, 2, 3, 4, 5, and so on, infinity तक जा सकती है, हमें इसा यहाँ रखना है, जो n की value हो, कभी भी points में नहीं होगी, n क्या होगा, integer value होगी, 1 होगी, 2 होगी, 3 होगी, 4 होगी, 5 होगी, ऐसा नहीं कि उसकी value 1.2 हो जाए, 1.3 हो क्लास में 5 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, मैं ऐसा कभी नहीं कि उसकी जाए, तो इसी जरीके से यहाँ पर यहाँ दखेगा, कि n की value है, 1 होगी, 2 होगी, 3 होगी, 4 होगी, 5 होगी, and so on, ठीक है, तो यह बात आपको समयज में आ गहीं होगी, इसी को अगे continuum कर रहे हैं, अब आज ही यहां पे current पे, तो i बराबर क्या था, q upon, i equal to क्या था, q upon t, अगर हमसे और आके थोड़ा सा explain करते हैं, तो q बराबर क्या हो जाएगा, n into e, divide by t, तो यह complete formula हो गया, कि total charge बराबर क्या हो गया, n into e, n यहां पे क्या है, number of electron, and e क्या है, charge on electron, ठीक है, तो total charge जो होगा, वो हमें देखना हो कि minus e charge गया, 2 charge गयے, 50 charge गये, तो total charge कितना होगा किसी बाड़ी पे,转ाझ thou एक बाड़ी से दूसरी बाड़ी पे, 50 charge ट्रांसफर हो गये, 50 electron ट्रांसफर हो गये, तो हम क्या क्या है, total charge कितना हो गया, 50 electron, यह क्या होगा, number of electrons, और e क्या हो गया, charge on each electron, यह पर दावा देखते हैं तो जो current है current क्या है एक scalar quantity है यह बाद याद दखिया है कि current जो है आपकी scalar quantity है ना कि एक ductor quantity है ओके नेक्स यहां पर देख लिजे कि मान लिजे कोई वायर है और वायर में क्या है कि electrons के flow होने का direction क्या है कुछ इस तरही के से इलेक्ट्रों हमारे क्या जा रहे हैं कुछ इस तरही के से फ्लू हो रहे हैं तो यहाँ direction of current क्या होगा Just opposite to the flow of electrons मतलब जस डारेक्शन में electrons कर ने उसके just opposite direction में current flow कर रहो होगा यह आपको यहाँ पे याद बिलकुल है ठीक है, जिस direction में आपका current flow, sorry, electrons flow कर रहे होंगे, उसके just opposite direction में आपका current flow करेगा, ये बात आपको विल्कुल अक्षे से पता होने चाहिए यहाँ पर एक question देख लेजे, एक current of 0.5 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minutes, मतलब एक 0.5 ampere का जो current है, वो किसी filament से draw काना है, मतलब निकला, बाहर निकला, from an electric bulb for 10 minutes, कितने ताइम कर 10 minutes तक, find the amount of electric charge that flow through the circuit, तो आपको यहाँ पर बताना है कि अगर एक current जो है, एक particular time तक, मतलब कितने time तक, 10 minutes तक अगर flow करता है, तो कितना charge वहाँ पर flow किया होगा, सबसे पहले कोशन करने से पहले एक trick है कि सबसे पहले आप हाँ पर given लिखें कि क्या given है, then क्या find out करना है, ठीक है, तो हमें given क्या था, current दे रखा है 0.5 ampere, time दे रखा है 10 minutes, 10 into, अब लिखे, minute को हमने क्या किया, second में change कर लिया, तो 10 into 60 second, जूम कर देता हूं मैं, ठीक है, तो यह होगे 600 second, अब हमें find out क्या करना था है, यहां पर, q find out in charge, हमें पता है कि i बराबर क्या होता है, q upon t, तो q बराबर क्या हो जाएगा, i multiply by t time, तो q बराबर, हमने value रखे 0.5, और time की value 600 है, तो यहां पर आगे q बराबर 300 coulm, students, यह आज रखना, आप यहां पर unit लिखना ना भूलना, तो यह बच्ची क्या होता है, excitation में question तो कर देते हैं, और excitation में भूल जाते हैं कि unit भी लिखनी है, तो कई बार क्या होता है, बच्ची है, आप इस सिर्फ 300 लिख देते हैं, और यह छोड़ देते हैं, तो जैसे आप यहां पर इसकी unit नहीं लिखेंगे, तो 0.5 marks आपके board exam में detect हो जाएंगे, तो या रखना है यह बात है, next question है हमारा, calculate the number of electrons having one coulomb of charge, तो हमें है क्या calculate करना है, number of electrons, n की value fine out करना है, और कितना charge रखा है, one coulomb, तो total charge रखा है, one coulomb, और number of electrons निकाल ले, तो कौन सो formula लगाएंगे हम, हमें पता है, we know, q बराबर क्या होता है, n into e, ठी यहाँ पर क्या है, number of electrons, then हम क्या करेंगे, q की value कितनी है, one coulomb, और charge on electron कितना होता है, 1.6 into 10 की पावर, minus 19, यह fix है, ठीक है, याद हो न अच्छे है आपको, इसको solve करेंगे, तो आजाएंगी value, 6.28 into 10 की पावर, 18, student यह याद रखना कि n की कोई unit नहीं होगी, यह number of electrons है, number की को unit नहीं होती है, याद रखना यह बात, कई बार बच्चे क्या होता है, यहाँ पर coulomb लिख देते हैं, और यहाँ में stake हो जाती है, उनकी, एक और दिस आप दे सकते हो, n बरावर क्या है, q upon e, q क्योंकि charge unit कितनी होती है, coulomb, divide by electron, electron की unit भी क्या, charge on electron की unit क्या है, coulomb, coulomb स पूछे भी गया, अगर कोई doubt है, तो comment box में comment कर सकते हैं, next lesson में हम लोग electric potential या potential difference हम पढ़ेंगे, ठीक है, thank you very much